Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. आज हम बनाने जा रहे हैं बचे हुए गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी, स्पाइसी, चटपटा नाश्ता, जो बनाना भी बहुत ही आसान और झटपट से तैयार, हेल्दी भी होता है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। चटपटा नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में तीन से चार उबले हुए आलू लेंगे, उनको अच्छे से मैश कर लेंगे। एक मीडियम साइज़ का बारीक कट करके प्याज ऐड करेंगे। बारीक कट किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। चार से पाँच बारीक कट की हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। इसको चटपटा बनाने के लिए चलिए कुछ मसाले ऐड करेंगे। हाफ स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। हाफ स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। हाफ स्पून चाट मसाला ऐड करेंगे। हाफ स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। हाफ स्पून नमक ऐड करेंगे। हाफ स्पून कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। वन स्पून कसूरी मेथी ऐड करेंगे। हाफ स्पून इमली पाउडर ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर हमारे पास पहले से आटा गूंदा हुआ हो तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर ना हो तो गूंद भी सकते हैं। मीडियम साइज़ का एक पेड़ा लेंगे, उसको सूखे आटे से कोटिंग कर लेंगे, उसको बेल लेंगे। ना ज़्यादा मोटी रखेंगे, ना ज़्यादा बारीक रखेंगे, इसको मीडियम साइज़ में बेल लेंगे। मैं इसको बड़ा बेल रही हूँ, आप कम ज़्यादा जितना बेलना चाहते हो रोटी बना सकते हो। ये देखिए हमारी रोटी रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट। जो आलू का हमने मिक्सचर बनाया था, टू स्पून भर के ऐड कर रही हूँ, आप कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। उसको अच्छे से फैला लेंगे। आलू के मिक्सचर की एक लेयर लगाएंगे, जो हमारे कॉर्नर से उनको कट कर देंगे। जिस शेप में आप कट करना चाहते हो कर सकते हो। मैं स्क्वायर शेप दे रही हूँ। ये देखिए हमारे सभी पीसेस कट हो चुके हैं। चलते हैं नेक्स्ट। पीसेस को लेंगे, इसको एक साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे, दूसरे साइड से भी ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे। दोनों साइड से ऐसे अच्छे से सील कर देंगे, दूसरी साइड से भी ऐसे ही सील कर देंगे। इनके सभी कॉर्नर्स अच्छे से सील कर देंगे, क्योंकि हमने स्टफिंग की है वो बाहर ना आए। ये देखिए कितना परफेक्ट बनकर हमारा पीसेस रेडी हुआ है। सभी पीसेस ऐसे ही रेडी कर लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट। ये देखिए सभी रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट। हाई फ्लेम पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऑयल में पीसेस ऐड कर देंगे। गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे। जो हमारे पीसेस हैं फ्राई होने में टाइम लगेगा, क्योंकि लो फ्लेम पर आराम आराम से ही फ्राई होंगे। इनको लटते पलटते फ्राई करते जाएंगे।
10 से 15 मिनट लगने वाली है, क्योंकि लो फ्लेम पर हल्के हल्के फ्राई होंगे। हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इनको फ्राई करते जाएंगे, अलटते पलटते। देखिए ब्राउन कलर आ चुका है, अब हम इनको निकाल लेंगे। सभी पीसीस ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। गाइस इनको रेड चटनी के साथ सर्व करेंगे, इनका टेस्ट दुगना हो जाएगा। छोटी मोटी भूख हो या सुबह का ब्रेकफास्ट का नाश्ता हो, इसको बनाकर सर्व कर सकते हैं। बच्चों के साथ साथ बड़े भी इंजॉय करेंगे। गाइस अगर आपको ये recipe पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।